निष्कर्ष ये है इस अध्याय का कि संघवाद या संघात्मक व्यवस्था एक इंद्रधनुष की तरह है, जिसके सात रंग होते हैं। सातों रंगों का अपना अपना महत्व है। ये सातों रंग का एक क्रम भी है। VIBGYOR, V I B G Y O R, यही क्रम है। और ये रंग स्वतंत्र रूप से अपने तई बड़े महत्वपूर्ण हैं, इनका अपना अस्तित्व है, लेकिन ये सब जब मिल जाते हैं तो एक बहुत सुंदर और सद्भावपूर्ण दृश्य, बड़ा सुंदर दृश्य उपस्थित करते हैं। काला रंग भी इसमें बहुत सुंदर दिखाई देता है। संघीय व्यवस्था केंद्र और राज्यों के बीच संतुलन बनाने का कठिन काम करती है। कोई भी कानूनी या संस्थानिक फार्मूला संघीय व्यवस्था के सुचारू रूप से कार्य करने की गारंटी नहीं दे सकता। कानून किसी भी तरह की गारंटी नहीं है। कानून तो मात्र एक जरिया है जिसके माध्यम से कुछ बंधन रखे जाते हैं। गारंटी तो अंदर से आती है, स्वयमेव आती है। संघीय व्यवस्था या किसी अन्य तरह की व्यवस्था, चुनावी व्यवस्था, संघीय व्यवस्था, अधिकारों का उपयोग, इसकी सफलता के लिए जनता और राजनीतिक प्रक्रिया को एक दूसरे पर विश्वास रखना होगा, अपने बीच में सहनशीलता बढ़ानी होगी और सहयोग की भावना के आधार पर गुणों को, मूल्यों को, संस्कृति को विकसित करना होगा सहयोग के मूल्य पर। ये सहयोग शब्द इसीलिए बहुत आवश्यक हो जाता है क्योंकि सहयोगात्मक या सहयोगी संघवाद भारत के संदर्भ में सबसे उचित शब्दावली है भारत की राजनीतिक व्यवस्था को परिपक्व करने के लिए, मजबूत बनाने के लिए। संघवाद जो है या संघात्मक शैली है, एकता और अनेकता दोनों का आदर करता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि केंद्र राज्य संबंधों में उतार चढ़ाव बहुत हुए और उसके मुख्य कारणों में से राज्यपाल की भूमिका और उससे जुड़ा हुआ राष्ट्रपति शासन है, जो अनुच्छेद 356 के तहत सड़सठ बार लगाया गया है। राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र द्वारा होती है।
और राज्य सरकार को बर्खास्त करने, विधानसभा को भंग करने की अनुशंसा राज्यपाल राष्ट्रपति को भेजता है। और फिर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति शासन लगा देता है। तो इस प्रकार ये केंद्र के हस्तक्षेप का एक बहुत बड़ा उदाहरण है और बहुत बार ये नाजायज रहा है ये हस्तक्षेप। भारत के संदर्भ में यदि बात करें तो छत्तीसगढ़ और तेलंगाना को छोड़कर संभवतः सभी राज्यों में कभी न कभी राष्ट्रपति शासन लगाया गया है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि राज्यपाल की भूमिका धारा सौ तीन सौ छप्पन के संदर्भ में बड़ी विवादास्पद रही है। और ये समस्या और तब गंभीर हो जाती है जब केंद्र और राज्य में अलग-अलग दलों की सरकार हो, जिसके, जिसका प्रादुर्भाव उन्नीस सौ सड़सठ के बाद होने लगा, जब गैर कांग्रेसवाद बढ़ता गया और फिर 1990 के बाद तो जब कांग्रेस की सरकारें बहुत कम संख्या में होती चली गई राज्यों में और केंद्र में कांग्रेस की सरकार रही, स्थिति बड़ी ही विषम हो गई। केंद्र और राज्य में सत्तारूढ़ दल अलग-अलग होने की स्थिति में राष्ट्रपति शासन की संभावना उतनी ही प्रबल होती चली गई।
अब हम आते हैं अनुच्छेद तीन सौ छप्पन पर पुनः, जिस पर केंद्र राज्य टकराव टकराव जो है वो सबसे ज़्यादा रहा। उन्नीस सौ चौवन में इसकी शुरुआत देखी जाती है, जब आंध्र प्रदेश से शुरुआत हुई और केरल की तो राजनीतिक शुरुआत ही राष्ट्रपति शासन से उन्नीस सौ छप्पन में हुई, जब राज्यों का भाषाई आधार पर पुनर्गठन किया गया था बलवंत राय मेहता समिति के माध्यम से। मणिपुर में 10 बार मणिपुर में 10 बार, उत्तर प्रदेश 9 बार, पंजाब 8 बार, जम्मू कश्मीर 7 बार, बिहार 8 बार, कितने उदाहरण हैं। और एक ही राज्य में यदि इतनी बार राष्ट्रपति शासन लागू हो तो क्या वहाँ स्थायी विकास की कल्पना की जा सकती है? सरकारों का बार-बार बदलना किसी देश की, किसी राज्य के विकास के लिए अच्छी बात नहीं है।
ये जान के आपको खुशी होगी कि छत्तीसगढ़ और तेलंगाना, छत्तीसगढ़ भी इसमें शामिल है, ये दो ही राज्य हैं आज की स्थिति में जहाँ कभी राष्ट्रपति शासन लगाने की नौबत नहीं आई। वैसे देखा जाए तो तेलंगाना मात्र भी उसको आठ वर्ष हुए हैं, वो आठ वर्ष का शिशु है। छत्तीसगढ़ फिर भी 20-22 वर्ष उसकी स्थापना को हो चुके हैं, लेकिन केरल और अन्य राज्यों के इतिहास को देखें जहाँ स्थापना से ही राष्ट्रपति शासन शुरू होता है, हम और तेलंगाना ये दो सौभाग्यशाली राज्य रहे हैं जो राष्ट्रपति शासन से बचे हुए हैं। केंद्र और राज्यों के बीच के टकराव को लेकर कुछ चर्चा करना जरूरी है। उन्नीस सौ सड़सठ तक तो देश में चाहे वो केंद्र हो या राज्य हो, वहाँ एक ही दल की सरकारें थी, एक ही दल का प्रभुत्व था। उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में नौ राज्यों में हारने के बाद जब बहुदलीय व्यवस्था भारत में शुरू हुई तो भारतीय व्यवस्था में असल में केंद्र राज्य टकराव प्रारंभ हुआ। उस समय अन्य दलों की सरकारों ने कांग्रेस के सामने एक तरीके से सिर उठाना शुरू किया और कांग्रेस अर्थात केंद्रीय सत्ता के सामने एक अपनी आवाज रखनी शुरू की। और ये बढ़ती आवाज का ही परिणाम था कि दोनों के बीच में टकराहट की शुरुआत हम देखते हैं। अर्थात केंद्र राज्य संबंधों में कुछ खटास के हम कुछ उदाहरण इसी काल से देखना शुरू करते हैं। इन तनाव के संभाव्य क्षेत्र तो आप पढ़ ही रहे हैं, लेकिन हमें उनके कुछ उपक्रमों के बारे में जानना चाहिए जो देश में इसे रोकने के लिए किए गए। क्या प्रयास हुए बढ़ती टकराहट को एक तरीके से थामने का, रोकने का। 1966 में ही सर्वप्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग की स्थापना होती है और प्रशासनिक सुधार आयोग कुछ प्रस्ताव देता है। उसमें केंद्र की कांग्रेस सरकार ने मोरारजी देसाई की अध्यक्षता में प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन किया, जिसे कुछ ऐसी अनुशंसाएँ करनी थी, ऐसे रिकमेंडेशन देने थे जिनसे दोनों के बीच की टकराहट कम हो, संबंध बेहतर हो, फेडरल स्ट्रक्चर बना रहे और साथ ही साथ देश की एकरूपता पर भी किसी तरह की चोट ना हो। ये जो प्रतिवेदन था, इसका यदि हम निचोड़ देखें तो एम सी सीतलवाड़, बहुत प्रसिद्ध जो न्यायाधीश हुए सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने मुख्य बिंदुओं पर कुछ इस प्रकार अपनी अनुशंसा रखी। अनुच्छेद दो के तहत अंतरराज्यीय परिषद के गठन की अनुशंसा होती है। बाद में तो इस संबंध को लेकर अनुशंसा सबने भी की और फिर बाद में ऐसे संस्था का गठन भी हुआ। दूसरा, किसी गैर दलीय व्यक्ति को राज्यपाल नियुक्त किए जाने की अनुशंसा इस रिपोर्ट के माध्यम से की जाती है। ये सुनिश्चित करने के लिए कि जो व्यक्ति राज्यपाल बने वह भरसक न्यूट्रल रहे, भरसक किसी भी दल के प्रति उसका झुकाव ना हो। और तीसरी रिकमेंडेशन थी, अधिकाधिक शक्तियाँ राज्यों को दे दी जाएँ, अर्थात जो सूची के बारे में जो वितरण था विषयों का, उसमें वितरण ऐसा किया जाए कि राज्यों की सूची में ज़्यादा से ज़्यादा विषय डाल दिए जाएँ।
केंद्र और राज्यों के संबंध के उतार चढ़ाव को यदि हम सरसरी नज़र से देखें तो 1950-60 के दशक के दौरान केंद्र और राज्यों में कांग्रेस का वर्चस्व था। वर्चस्व ही क्या, ये कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि पूरा देश कांग्रेस में ही था, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्यों की सरकारें हों, सभी कांग्रेस की थीं। परिणाम क्या था? संबंध बड़े मधुर, किसी भी तरह की समस्या या विवाद वाली बात नहीं। उसके बाद नए राज्यों के गठन के मांग के अलावा यदि हम छोड़ दें तो केंद्र और राज्यों के संबंध अच्छे रहे। केवल नए राज्यों को लेकर जो भाषाई विवाद जिसे हम कहते हैं, भाषा के मुद्दे पर जो हुआ, उसको लेकर तनातनी बनी रही, बाकी किसी अन्य मुद्दों पर संबंधों में खटास नहीं आई। लेकिन 1960 के दशक के बीच, अर्थात 1965 के आसपास, कांग्रेस वर्चस्व में कमी आती है, कांग्रेस के दबदबे में कमी आती है, गैर कांग्रेसी दलों का उदय होता है और वहाँ चीन के साथ युद्ध, उसके बाद उसमें मिली पराजय, और फिर पाकिस्तान के साथ युद्ध, यद्यपि उसमें विजय हासिल हुई, लेकिन जो स्थितियाँ युद्ध के बाद की निर्मित हुई उसमें कांग्रेस की बदनामी ही हुई, कांग्रेस के वर्चस्व में कमी आई, जनता का विश्वास उस दल के प्रति टूटने लगा और फिर वह नेहरू के बाद का काल था। गैर कांग्रेसी दल सत्ता में आने लगे और इस प्रकार ये शुरुआत होती है गैर कांग्रेसवाद की और विभिन्न राज्यों में ज़्यादा से ज़्यादा गैर कांग्रेसी सरकारों के बनने की। और जब ऐसा होता है तब टकराहट शुरू होती है, तब विवाद शुरू होता है। देखिए, संविधान का ढांचा तो वही रहा जो 1950 में था, जितना संघीय था उतना ही एकात्मक था, जितना संघात्मक था उतना ही एकात्मक था। लेकिन ढांचे के अंदर ही जब कुछ बदलाव होता है तो उसी ढांचे के अंदर स्थितियाँ बदलने लगती हैं। वही संवैधानिक ढांचे के तहत जहाँ पहले दो दशक में संबंध मधु मजबूत थे, मधुर थे केंद्र और राज्यों के बीच, किसी तरह की तकरार नहीं थी, अब उनमें खटास आने लगी। राज्यों की स्वायत्तता की मांग बढ़ने लगी, राज्यपालों का दुरुपयोग बढ़ने लगा, राज्यों द्वारा केंद्रीय सरकार के अवांछनीय हस्तक्षेप के आरोप बढ़ने लगे और उसका विरोध बढ़ने लगा। अर्थात पैंसठ के बाद, 1965 के बाद हम केंद्र राज्य संबंधों में कटुता, बढ़ती कटुता देखते हैं। इसके साथ ही स्वायत्तता की मांग भी बढ़ने लगी। जब गैर कांग्रेसवाद ज़्यादा फैलने लगा, नए नए बहुत सारे क्षेत्रीय दलों का उदय होने लगा, तो समय समय पर अनेक राज्यों और राजनीतिक दलों इनके द्वारा केंद्र को बार बार इस बात के लिए दबाव बनाने जाने लगा कि राज्यों को स्वायत्तता दी जाए, ज़्यादा स्वायत्तता दी जाए। इस स्वायत्तता शब्द के मायने अलग अलग थे। स्वायत्तता मतलब स्वतंत्रता नहीं है, स्वायत्तता मतलब जो संवैधानिक प्रावधान किए गए थे जिसके तहत राज्य कमजोर दिखाई देते थे, केंद्र मजबूत दिखाई देते थे, तो केंद्र की शक्तियों को कम करने का दबाव और राज्य की विभिन्न क्षेत्रों में शक्तियों को बढ़ाने का दबाव इन राज्यों और राजनीतिक दलों द्वारा समय समय पर बनाया जाने लगा। साथ ही ये भी कहा गया कि शक्ति विभाजन के मामले में जो केंद्र के पास सौ विषयों की सूची है उसमें बदलाव की सख्त जरूरत है। शक्ति विभाजन के मामले में राज्य का पक्ष बढ़ाया जाए, अर्थात बहुत से विषय जो केंद्रीय सूची में हैं उसे राज्य सूची को सौंपा जाए, राज्य सूची में लाया जाए और ऐसा करते हुए राज्य की शक्ति को, राज्य विधानमंडल की शक्ति को बढ़ाने की आ, का पुरजोर प्रयास किया जाने लगा। तमिलनाडु, पंजाब, पश्चिमी बंगाल, द्रमुक, अकाली दल, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, ये सब नए नए जो मजबूत दल सामने आने लगे, इनकी मांग ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा स्वायत्तता के लिए थी। गैर हस्तक्षेप केंद्र का उसके लिए दबाव ज़्यादा था।
भारतीय संविधान के जो विभिन्न प्रावधान हैं, या हम भारतीय संविधान की बात करें कुल मिलाकर, तो दो क्षेत्र ऐसे हैं जिस पर बारंबार विवाद होता रहा है और वही विवाद राजनीति का रूप ले लेता है। एक तो है केंद्र राज्य संबंध। केंद्र राज्य संबंधों को लेकर विवाद होते रहते हैं। दूसरा चुनाव। केंद्र राज्य संबंधों को लेकर जहां कई मुद्दों पर विवाद होता रहता है और संबंधों में खटास आती रहती है, जिसमें से एक राज्यपाल संबंधी शक्तियों का मुद्दा बहुत अहम है, वहीं दूसरी मुद्दा है इमरजेंसी का, आपातकाल का। आपातकाल भारतीय संविधान में इसे तीन सौ बावन से 360 में परिभाषित किया गया है या उसका उसमें जिक्र किया गया है। आपातकाल तीन तरह की होती हैं। पहला नेशनल इमरजेंसी, जो आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत। दूसरा स्टेट इमरजेंसी, जो आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत, जिसमें राज्यपाल के द्वारा तथाकथित अधिकारों के दुरुपयोग को लेकर बड़ी समस्याएं पैदा होती हैं। और तीसरा है फाइनेंशियल इमरजेंसी धारा 360 के तहत। National emergency, state emergency, financial emergency. ये इमरजेंसी लागू करने का आधार क्या होगा, ये एक मुद्दा रहता है। फिर उसके बाद इसमें अप्रूवल किसका होगा, कौन इसकी अनुमति देगा, इमरजेंसी का फंडामेंटल राइट पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या परिणाम पड़ेगा, इमरजेंसी को लेके क्या-क्या बदलाव हुए, अमेंडमेंट या संशोधन हुए और उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण केस, और अंत में इमरजेंसी समाप्त कैसे होती है। ये कुछ मुद्दे हैं जिसे बहुत संक्षिप्त में त्वरित गति से हमें जानना जरूरी है सेंटर स्टेट्स रिलेशंस के परिप्रेक्ष्य में। उस इमरजेंसी की बात करेंगे जो धारा तीन सौ बावन के तहत लागू की जाती है, जिसे राष्ट्रपति लागू करते हैं। भारत के राष्ट्रपति के द्वारा ही यह प्रोक्लेम किया जा सकता है, घोषित किया जा सकता है, और या तो पूरे देश में या कुछ क्षेत्र में। ये जो इमरजेंसी है इसके तीन आधार हो सकते हैं। पहला, युद्ध।
दूसरा एक्सटर्नल एग्रेशन और तीसरा आर्म्ड रिबेलियन। युद्ध का मायने तो स्पष्ट है, जहाँ पर दो संबंधित राष्ट्र जिसमें एक भारत हो, ये घोषित करें औपचारिक रूप से कि हम दोनों के बीच में युद्ध प्रारंभ हो रहा है या प्रारंभ हो गया है, औपचारिक घोषणा हो युद्ध की, उसे हम कहते हैं वॉर। दूसरी स्थिति क्या होती है? एक्सटर्नल एग्रेशन, जब कोई विदेश ताकत बिना औपचारिक घोषणा के देश पर हमला कर देती है और भारत उस उसमें युद्धात्मक रवैया नहीं अपनाया है उस समय तक कम से कम, तो ऐसी स्थिति में उसे कहते हैं विदेशी हमला, एक्सटर्नल एग्रेशन। ऐसी स्थिति में भी आपातकाल की घोषणा होती है। और तीसरी स्थिति है आर्म्ड रिबेलियन। यहाँ पर आपको समझना होगा कि आर्म्ड रिबेलियन को पूर्व में आर्म्ड रिबेलियन ना कह के आंतरिक सुरक्षा का मामला कहा जाता था। आंतरिक सुरक्षा के मद्देनजर जरूरत पड़ने पर राष्ट्रपति इमरजेंसी घोषित कर देते थे। लेकिन समय के साथ देखा गया कि इस आंतरिक सुरक्षा के नाम पर जो केंद्रीय सरकार है वह सत्ता का बारंबार दुरुपयोग कर रही थी और इस दुरुपयोग के मद्देनजर जो सबसे बड़ा इसका दूरगारी दूरगामी प्रभाव पड़ रहा था वह था सभी विरोधियों की आवाज़ को बंद करने के लिए उन्हें जेल भेज देना, उनके साथ अत्याचार करना, उन पर आ, उनके साथ ऐसा बर्ताव करना जिससे कि वे कतई विरोध न कर सकें सरकार के विचारों का, सरकार का। और ये जो भाषा थी वह बड़ी वेग थी, उसको स्पष्ट करने के लिए बाद में संवैधानिक प्रावधान किया गया और बदलाव के साथ इसमें आंतरिक सुरक्षा शब्द को हटाकर आर्म्ड रिबेलियन शब्द डाला गया। तो इन तीन स्थितियों में धारा तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रपति इमरजेंसी या आपातकाल घोषित कर सकते हैं। सामान्यतः हम समझते हैं कि भारत में आपातकाल एक बार घोषित हुआ 1975 से 77, पर वास्तविकता कुछ और है। पहली बार इमरजेंसी भारत में तब लागू हुई जब चीन ने भारत पर हमला किया था अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में। ये पहली इमरजेंसी थी, पहली बार आपातकाल की घोषणा उन्नीस सौ बासठ में होती है।
और ये जो घोषणा हुई आपातकाल की, ये आपातकाल की समाप्ति अंततः 1968 में होती है, अर्थात लगभग चार वर्ष तक, छह वर्ष तक इमरजेंसी लागू रही। बहुत ही लंबा काल था। इस बात को आपको याद रखना होगा कि पहली इमरजेंसी उन्नीस सौ बासठ में और काल बड़ा लंबा, चीन युद्ध के परिप्रेक्ष्य में इसकी घोषणा हुई। और इससे पहले की, और ये लंबा होने का कारण क्या था कि इससे पहले कि इमरजेंसी लिफ्ट की जाती, हटाई जाती, रिवोक की जाती, भारत का युद्ध पाकिस्तान से हो गया और तो युद्ध के नाम पर वही इमरजेंसी जारी रही। अप्रैल 1965 से लेकर जनवरी छियासठ तक जब संबंध नॉर्मल हुए, ताशकंद एग्रीमेंट हुआ, तब तक तो इमरजेंसी अबाध गति से चलती रही। ताशकंद समझौते में आपको याद होगा जनरल अयूब पाकिस्तान से और भारत से श्री लाल बहादुर शास्त्री गए थे और वहाँ उन्होंने एक संधि की थी 1965 के युद्ध की एक तरीके से आधिकारिक समाप्ति के लिए कुछ समझौता हुआ था, पर इमरजेंसी जारी रही। समझौते के बाद भी जब आपातकाल जारी रहा तो इसका विरोध बढ़ता गया। आखिर इमरजेंसी का जो प्रभाव जनता पर पड़ता है वह जनता बखूबी जानती है और उसके परिणाम स्वरूप बढ़ते विरोध, बढ़ते दबाव, न्यायालयों में बढ़ती अपीलों की संख्या आपातकाल के खिलाफ और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय दबाव, इसके परिणाम स्वरूप अंततः उन्नीस सौ अड़सठ में ये जो इमरजेंसी है वह हटा ली जाती है, लिफ्ट कर ली जाती है। और इस प्रकार उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ अड़सठ पहली इमरजेंसी का काल हम कह सकते हैं। दूसरी बार भारत में इमरजेंसी लागू होती है जब पाकिस्तान भारत पर हमला करता है, अर्थात युद्ध की स्थिति में 3 दिसंबर 1971। अड़सठ में पहली इमरजेंसी लिफ्ट हुई और मात्र दो वर्षों बाद, तीन वर्ष बाद दूसरी इमरजेंसी लागू होती है। और ये पाकिस्तान युद्ध के परिप्रेक्ष्य में।
इस इमरजेंसी के बाद के दौरान तत्कालीन सरकार कुछ इस तरह के कानून बनाती है जिसे हम बड़े बहुत ही आ, उसकी दृष्टि से देखते हैं, शंका की दृष्टि से देखते हैं और इसकी बड़ी आलोचना हुई। इन संवैधानिक प्रावधानों में, कानूनी प्रावधानों में MISA, maintenance of internal security act, COFPOSA और उसके अलावा गवर्नमेंट के कुछ अन्य कानून जिसका मकसद था प्रिवेंटिव डिटेंशन। जैसा मैंने बताया कि पूर्व की इमरजेंसी, पहली इमरजेंसी को लिफ्ट इसलिए किया गया क्योंकि उसका विरोध बहुत बढ़ता गया। दूसरी इमरजेंसी के समय भी इमरजेंसी के नाम पर सरकार अपनी सत्ता का दुरुपयोग कर रही थी और उस दुरुपयोग को किसी तरीके से प्रश्न चिन्ह न लगे या किसी के द्वारा उसका विरोध न किया जाए तो विरोधियों को जुबान बंद करने के लिए, विरोधियों को रोकने के लिए कुछ इस तरह के प्रावधान किए गए जिसे मीसा, कोफपोसा आदि कहते हैं और संक्षिप्त में ये प्रिवेंटिव डिटेंशन था। इसलिए अंदर करना किसी को ताकि वह उसका विरोध, किसी चीज़ का विरोध ना कर पाए। ये बहुत ही बड़ा पावर का मिसयूज़ का उदाहरण था। इसमें बहुत से अरेस्ट हुए, बहुत से लोगों की जेल में रहते हुए डेथ हुई, बहुत से लोग एनकाउंटर्स के नाम से मारे गए और वैसे तो ये इमरजेंसी लागू हुई थी वॉर के नाम से, लेकिन जारी रही और इसका दुरुपयोग हुआ। अंततः इसे भी हटाया गया। फंडामेंटल राइट्स जो सस्पेंड हुए थे वे हटा दिए गए और नवंबर चौहत्तर में यह इमरजेंसी लिफ्ट होती है। दूसरी इमरजेंसी को जब रिवोक किया गया तो स्थितियां कुछ बदली हुई थी। प्रिवेंटिव डिटेंशन का जिस तरीके से दुरुपयोग किया गया था उसको लेकर अब लोगों में भूचाल आया हुआ था, बहुत उसको लेकर आपत्तियां आई थी, बहुत से लोग कोर्ट्स में गए थे फंडामेंटल राइट्स के मामले को लेकर, जो कि इमरजेंसी में सस्पेंडेड रहता है, उसको लेकर काफ़ी देश में उथल पुथल मची हुई थी।
दूसरी इमरजेंसी तो लिफ्ट हुई, मीसा और ये सब जो कानून बने थे इसके दुरुपयोग के बाद, लेकिन कुछ घटनाक्रम कुछ ऐसा होता है कि तीसरी इमरजेंसी, तीसरी बार आपातकाल घोषित होता है 25 जून 1975 को, जो 23 मार्च 1977 तक चलता है। और ये इमरजेंसी वास्तव में अन्य आपातकालीन अनुभवों में सबसे ज़्यादा कड़वी थी। आर्टिकल तीन सौ बावन की तरह इंटरनल डिस्टरबेंस के नाम से, जो बाद में आर्म्ड रिबेलियन का जिसे नाम दिया गया, तो इंटरनल डिस्टरबेंस के नाम से ये इमरजेंसी घोषित होती है धारा तीन सौ बावन में, जून 75 में। और इसके पीछे की थोड़ी सी संक्षिप्त पृष्ठभूमि को यदि देखें तो हम पाएंगे कि तत्कालीन प्रधानमंत्री की का जो लोकसभा में चुनाव था वह अवैध घोषित हुआ और छः साल के लिए उन्हें किसी भी पद में रहने के लिए आ, आ, अनुपयुक्त घोषित किया इलाहाबाद हाई कोर्ट ने। इसके मद्देनज़र या किसी भी पब्लिक ऑफिस को होल्ड करने के लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक बंधन लगा दिया और ये बंधन छह वर्ष के लिए था। इसके मद्देनज़र इमरजेंसी की घोषणा होती है और प्रधानमंत्री की अपनी गद्दी बनी रहती है, क्योंकि सभी तरह का विरोध खत्म होता है। तत्कालीन प्रधानमंत्री को इलाहाबाद हाई कोर्ट के निर्णय के मद्देनज़र विरोधी दलों के द्वारा पद से हटने का एक तरीके से अभियान पूरे देश में चलता है। इस अभियान को कुचलने के लिए कुछ संवैधानिक बदलाव भी किए गए, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी किए गए। फंडामेंटल राइट्स, मूलभूत अधिकारों को एक तरीके से सस्पेंड कर दिया गया, अधिकारों को सीमित कर दिया गया, विरोधियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया और गवर्नमेंट के बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स आए जो जनता के प्रति कम संवेदनशीलता का परिचायक थे। उदाहरण के लिए स्लम क्लियरेंस, झुग्गी झोपड़ियों को हटाना। लाखों करोड़ों की संख्या में जो झुग्गी झोपड़ियों में लोग रहते थे, बड़े बड़े शहरों में सुंदरता के नाम पर इनके झुग्गी झोपड़ियों को तोड़ा जाने लगा, बुलडोज़र चलाया जाने लगा और इसके साथ ही फैमिली प्लानिंग के नाम पर बहुत अत्याचार हुआ, सीमित परिवार के नाम पर बहुत अत्याचार हुआ और और तो और प्रेस सेंसरशिप भी बड़ी कड़ाई से लागू हुई, जिसमें समाचार पत्रों पर यह बंधन लगा दिया गया कि वे किसी भी तरह के समाचार को छापने से पहले सरकार के संबंधित अधिकारी की अनुमति लें। अर्थात हर तरीके से ये प्रयास था कि विरोध को कुचला जाए। तो इमरजेंसी का बहुत बड़ा दुरुपयोग का ये उदाहरण था। वैसी इमरजेंसी जिसको लागू करने के लिए जो कारण बताया गया वह था इन, वह था इंटरनल डिस्टरबेंस, अंदरूनी अव्यवस्था, डिस्टरबेंस के नाम पर जो एक बहुत वेग शब्द था, उसके नाम पर यह आपातकाल लागू हुआ था। इस आपातकाल की एक बहुत बड़ी बुराई ये थी कि आपातकाल घोषित करने का काम तो राष्ट्रपति का है और राष्ट्रपति आपातकाल मंत्रिमंडल के परामर्श से करता है, पर यह इमरजेंसी वैसी नहीं थी। नियम कहता है कि जो कैबिनेट है, मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पर राष्ट्रपति ऐसी घोषणा करता है और घोषणा के तुरंत बाद आवश्यक है कि पार्लियामेंट के द्वारा इसके अप्रूवल लिया जाए, तब जाकर ये इमरजेंसी स्थायी होती है, तब उस काल के लिए जिस काल तक की इसकी ज़रूरत है। लेकिन ऐसा ना हो करके मात्र प्रधानमंत्री के एक तरीके से आदेश या परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति ने आ, ये इमरजेंसी घोषित की थी और इस प्रकार यह इमरजेंसी गैर कानूनी भी थी, गैर संवैधानिक भी थी। इमरजेंसी का जो सबसे बड़ा प्रभाव, दुष्प्रभाव पड़ता है, वह पड़ता है मौलिक अधिकारों पर। मौलिक अधिकारों के मायने ये हैं दुष्प्रभाव के कि जितने भी हमारे मौलिक अधिकार हैं, छह मौलिक अधिकार, ये अपने आप सस्पेंड हो जाते हैं। जैसे ही राष्ट्रीय आप, आपातकाल घोषित हो तो मौलिक अधिकार स्वयमेव सस्पेंड हो जाते हैं, उसके लिए अलग से आदेश की जरूरत नहीं पड़ती।
और ये जो स्थिति आती है वह सामान्यतः वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन के सिलसिले में धारा तीन सौ अंठावन के तहत। धारा तीन सौ उनसठ में राष्ट्रपति फंडामेंटल राइट्स की सीमाओं को सीमित करना या ना करने की स्वतंत्रता रखता है। धारा 12 से लेकर धारा 35 तक के जो हमारे मूलभूत अधिकार हैं उसमें आ, अपने कुछ अधिकार रखता है। इमरजेंसी को लेकर अंतिम बिंदु, आखिर आपातकाल की चर्चा इसलिए हो रही है कि आपातकाल के समय दो बहुत बड़े-बड़े परिवर्तन होते हैं, बहुत बड़े परिवर्तन। एक तो मूलभूत अधिकारों का सस्पेंड होना और दूसरा केंद्रीय राज्य संबंधों में आमूलचूल बदलाव आना। केंद्र राज्य संबंधों में इमरजेंसी के समय पूरी की पूरी सत्ता जो है वो केंद्र के हाथ में आ जाती है, चाहे वह राज्यपाल के माध्यम से आए, चाहे वह केंद्रीय सरकार के माध्यम से आए। इस तरह की खींचतान जो केंद्र और राज्य के बीच में होती आई है आपातकाल के नाम से, उसको लेकर हमारे संविधान में चार बार संशोधन हुए, जिसे हम संशोधन 38, उनचालीस, बयालीस और 44 के रूप में जानते हैं। जो संशोधन 38 था उसमें राष्ट्रपति के द्वारा इमरजेंसी को घोषित करने के प्रावधान पर किसी तरह का जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता, ऐसा प्रावधान रखा गया था। और ये कहा गया था कि एक बार यदि आपातकाल घोषित होता है तो वह फाइनल माना जाएगा, वह कंक्लूसिव माना जाएगा, उसमें किसी तरह के बदलाव की गुंजाइश नहीं है, किसी तरह के प्रश्न उठाने की गुंजाइश नहीं। लेकिन संशोधन के तहत मिनर्वा मिल केस एक बड़ा प्रसिद्ध केस हुआ जिसमें ये प्रावधान किया गया कि इसके जो अधिकार हैं आपातकाल के, वे इनकंक्लूसिव हैं, अर्थात इस पर प्रश्न उठाया जा सकता है, कोर्ट में जाया जा सकता है। जैसा मैंने एक उदाहरण दिया कि जो तीसरी, तीसरी बार जब आपातकाल की घोषणा होती है, उसकी, उसके पीछे उसकी पृष्ठभूमि में इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट था तत्कालीन प्रधानमंत्री के संबंध में।
इमरजेंसी के लागू होते ही एक और अमेंडमेंट किया जाता है जो बहुत ही दूरगामी, बयालीसवां अमेंडमेंट। बयालीसवां अमेंडमेंट बहुत अपने दायरे में बहुत बड़ा था। इसमें स्पष्ट कर दिया गया कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और स्पीकर, इन चार पदों के चुनाव और चयन को लेकर कोई कोर्ट नहीं जा सकता। Their appointment cannot be questioned. आप समझ सकते हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के निर्णय की भूमिका कहीं इस अमेंडमेंट की तरफ थी। तो पहला बदलाव बयालीसवें संशोधन में कि ये चार पदों पर किसी भी तरह का इनके चयन को लेकर सवाल नहीं किया जा सकता। अमेंडमेंट का दूसरा महत्वपूर्ण हिस्सा था कि इसमें तीन शब्द भारत की प्रस्तावना में, संविधान की प्रस्तावना में डाले गए, जिसे हम प्रियम्बल कहते हैं। उसमें जो तीन शब्द डाले गए वे थे सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटेग्रिटी। इसके मायने क्या हैं ये किसी अन्य अध्याय में पढ़ाए गए हैं। फिलहाल आपको इतना जानना है कि बयालीसवें संशोधन का ये एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा था। तीसरा, एक आर्टिकल 31 डी इसमें डाला गया जिसके तहत prohibition of anti national activities के नाम से कानून बनाया गया। अर्थात देश विरोधी गतिविधियों के नाम पर केंद्र सरकार के हाथ में असीमित ताकत आ गई। ये बयालीसवें संविधान संशोधन के कुछ प्रावधान थे, बड़े दूरगामी परिणाम। केंद्रीय सत्ता को बहुत मजबूत बनाते हुए विरोधियों की आवाज़ को पूरी तरह रोकने का एक स्पष्ट उदाहरण। बाद में चवालीसवां संशोधन आता है जो बयालीसवें संशोधन के बहुत से इन प्रस्तावों को, इन कानूनों को पलट देता है। इंटरनल डिस्टर्बेंस के नाम से जो बहुत सारे अत्याचार हुए थे, बहुत सारी जो दुर्घटनाएं हुई थी, विरोधियों की आवाज़ को दबाने का प्रयास हुआ था, उसको पुनः परिभाषित करते हुए इंटरनल डिस्टर्बेंस के बदले अब आर्म्ड रिबेलियन शब्द लाया गया, जिसका मैंने पूर्व में जिक्र किया है। आर्म्ड रिबेलियन, सशस्त्र विद्रोह होगा तभी इमरजेंसी घोषित करने की जरूरत पड़ेगी। इंटरनल डिस्टर्बेंस जैसी कोई चीज आपातकाल के लिए आवश्यक नहीं है। दूसरा, सिंपल मेजॉरिटी का प्रावधान किया गया। तीसरा, रिट्स के अधिकार कोर्ट को मिले रहे, अर्थात जो हमारे मूलभूत अधिकार थे उसमें अधिकार जिस आर्टिकल 20, अधिकार आर्टिकल 21, ये अधिकार किसी भी तरह की इमरजेंसी में हटाए नहीं जा सकते, ऐसा प्रावधान किया गया। अर्थात संसद के अधिकारों को भंग करने की शक्ति को कुछ सीमित किया गया, न्यायपालिका के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाया गया और न्यायालयों को अधिकार दिया गया कि वे हैबियस कॉर्पस के माध्यम से सुनवाई कर सकते हैं, प्रश्न उठा सकते हैं और जनता को अधिकार है कि वह कारण पूछ सकती है इमरजेंसी लागू होने का। दूसरे शब्दों में जुडिशियल रिव्यू का भी प्रावधान किया गया, जिसे धारा धारा बयालीस और उनचालीस के तहत सस्पेंड कर दिया गया था। इस प्रकार इमरजेंसी क्यों, कैसे और इसके दुष्परिणाम, परिणाम और अंततः इसे किन स्थितियों में हटाया जा सकता है, ये हमने जाना। इमरजेंसी या आपातकाल के संबंध में यह जानकारी इसलिए बहुत आवश्यक थी क्योंकि इसका सेंटर स्टेट रिलेशन से गहन संबंध है और इस आपातकाल के संबंध में अध्ययन करते हुए हम सतत रूप से देख रहे थे कि किस प्रकार केंद्र और राज्यों के बीच में ये टकराहट का मुद्दा बना हुआ था।